फ्रेंड्स, तो हम growth and development के बारे में पढ़ेंगे। growth और development इंटर रिलेटेड हैं एक दूसरे से। तो growth जो है, growth refers to the dimensional augmentation, quantitative changes in size and weight. जो growth जो होता है, जो हमारी डायमेंशंस में चेंज होते हैं, हमारा जो क्वांटिटेटिव चेंज होता है साइज़ में, हमारे वेट में, उसको हम growth बोलते हैं। यानी कि जो चेंजेस हम देख सकते हैं हमारी बॉडी के अंदर, जैसे अगर हमारी लंबाई बढ़ रही है या फिर हम मोटे हो रहे हैं, हम पतले हो रहे हैं, इस तरीके से हम अपनी growth को जज कर सकते हैं। इसी के साथ जो development होती है, development refers a series of progressive orderly meaningful changes leading to the goal of maturity. इसमें सिर्फ development के अंदर, development जो है वो एक वास्ट प्रोसेस है। development के अंदर ये सारी चीज़ें तो होती हैं जो हमारे क्वांटिटेटिव चेंज आते हैं, बट इसमें हमारा क्वालिटेटिव चेंज भी आता है, जो मैच्योरिटी लेवल हमारे अंदर आता है वो भी जो है वो development के अंदर काउंट होता है। इसके साथ ही मैं इसके बेसिक डिफरेंसेस आपको बता देती हूँ कि growth जो है वो ज़्यादातर चेंजेस इन द बॉडी से रिलेटेड है और development जो है वो बॉडी में जो चेंजेस आते हैं उसके साथ साथ जो हमारे अंदर ओवरऑल चेंजेस आते हैं, जिससे कि हमारी आ, आ, समझदारी बढ़ती है, एक तरीके से इम्प्रूव्ड फंक्शन हम बोल सकते हैं कि हम मैच्योर होते हैं, वो development के अंदर आता है। growth जो है वो क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट से डील करता है, मैंने पहले बताया, जिसे हम काउंट कर सकते हैं, देख सकते हैं रादर, एंड development जो है वो क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव दोनों एस्पेक्ट से डील करता है। growth जो है वो कंटिन्यूस प्रोसेस नहीं है, जैसे कि आप एक टाइम तक ही हम लंबे होते हैं और उसके बाद हमारी लंबाई जो है वो रुक जाती है वैसे, लेकिन development जो है वो एक कंटिन्यूस प्रोसेस है फ्रॉम वूम टू टूम। तब तक मतलब कि जब से हम माँ की पेट से होते हैं, जब तक हम मरते नहीं हैं तब तक जो है वो हमारी development होती रहती है। हम कहीं ना कहीं मैच्योर होते जाते हैं, समझदार होते जाते हैं। वो चीज़ दिखाई नहीं देती लेकिन वो होती है, हमारे अंदर एक चेंज आते रहते हैं, वो हम development के अंदर काउंट करेंगे। growth जो है वो एक नैरो प्रोसेस है, ये जो है एक one of the aspect of development का, यानी कि ये सिर्फ one of the quantitative aspect है development की। development जो है वो एक बहुत ही वाइडर और कॉम्प्रिहेंसिव टर्म है related to the both physical and psychological changes के साथ। growth जो है वो ज़रूरी नहीं है growth हो रही है तो development होगी ही होगी। कई बार ऐसा होता है बच्चा लंबा हो जाता है लेकिन वो दिमाग से इतनी जल्दी मैच्योर नहीं होता, बच्चे का वेट ज़्यादा है लेकिन ठीक है उसमें मैच्योरिटी लेवल नहीं होती, लेकिन development जो है इज़ पॉसिबल विदाउट growth. कई बार हमने देखा है बहुत छोटे लोग जो होते हैं वो दिमाग से बहुत स्ट्रांग होते हैं। कई बार जो है ड्राफ्टिज़म की प्रॉब्लम हम देखते हैं, बहुत सारे जो हाइट में छोटे होते हैं लेकिन वो मेंटली स्ट्रांग हो जाते हैं, कॉग्निटिवली वो डेवलप हो जाते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी growth नहीं हो रही है, या एक स्टेज के बाद हमारी हाइट बढ़ना बंद हो जाती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि अब हमारी growth नहीं हो रही तो अब हम डेवलप भी नहीं हो पाएंगे, नहीं, हम उसके बाद भी डेवलप होंगे।
Growth जो है वो स्ट्रक्चरल चेंजेस है, यानी कि हमारे स्ट्रक्चर में चेंज आते हैं। Development is a functional changes, हमारा एक मेंटल चेंज जो होता है, हमारे में मैच्योरिटी जो होती है वो development की वजह से आती है। Growth को हम मेजरेबल कर सकते हैं, जैसे मैंने बोला कि बार बार हम वेट को, हम अपनी हाइट को मेजर कर सकते हैं। Development जो है वो एक ऑब्जर्वेबल है, हम देख सकते हैं कि बंदा कितना मैच्योर है, कितना मेंटली स्ट्रांग है, कितना फिजिकली स्ट्रांग है, तो ये development के अंदर आएगा। Growth जो है वो फिजिकल है एंड एक्सटर्नल है, मतलब देखने से पता चलती है। Development जो है वो इंटरनल है और ये physical, social, emotional and intellectual दोनों ही हो सकती हैं। Thank you. Video अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें।